हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Arnab and welcome to my new video. इस वीडियो में मैं आया गुवाहाटी और गुवाहाटी के टॉप प्लेस को दिखाऊंगा। ये आसाम का कैपिटल और नॉर्थ ईस्ट के सबसे बड़ा सिटी होने के नाते पूरा इंडिया से काफ़ी अच्छा से कनेक्टेड है। यहाँ पर एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है। आप ट्रेन से आओगे तो कुछ ऐसा लैंडस्केप देख पाओगे। लैंडस्केप काफ़ी यूनिक एंड स्लोपी है। स्लोपी लैंडस्केप के पीछे कुछ पहाड़ भी आप देख पाओगे। गुवाहाटी में काफ़ी संख्या और हर बजट के होटल अवेलेबल है, इसलिए आप आने के बाद चॉइस के मुताबिक होटल बुक कर सकते हैं। स्टेशन के बाहर पलटन बाज़ार में काफ़ी बजट होटल अवेलेबल है। सिंगल आदमी के लिए चार्जेस 400 और 450 से चालू होता है। पलटन बाज़ार से हर डेस्टिनेशन के लिए बस मिल जाता है। आप जितना नाइट स्टे करोगे उस बेसिस से सिटी घूमने का अलग अलग प्लान बना सकता है। मैं थ्री डे में ये सारा चीज़ कवर किया जो आपको दिखाऊंगा। डे वन में मैं आया nilachal hill, कामाख्या देवी और कुछ फेमस टेम्पल दर्शन करने के लिए। पूरा हिल पर बहुत सारे पुराना और कुछ नया टेम्पल व्यू पॉइंट स्थित है। मैं पहले आया ये बगलामुखी टेम्पल। यहाँ आने के लिए आपको रोड से शुरू हुआ सीढ़ी से नीचे चलना पड़ेगा। टेम्पल प्रीमिसेस काफ़ी शानदार और नेचुरल प्लेस में स्थित है। यहाँ पर भीड़ भी काफ़ी कम है क्योंकि nilachal hill में kamakhya temple ही सबसे फेमस है और ज़्यादातर भीड़ कामाख्या में ही होता है। टेम्पल के अंदर हिल पर खोदित गॉडेस है और अंदर का फोटोग्राफी बिल्कुल अलाउड नहीं है। यहाँ पर गणेश टेम्पल और शिवजी भी है, बाद में बगलामुखी टेम्पल है। पूरा टेम्पल प्रीमिसेस से अच्छा सिटी भी मिलता है। यहाँ पर पूजा देने के लिए आप बाहर से पूजा का सामग्री खरीद सकते हैं। मैं कामाख्या गेट तक बस और गेट से हिल टॉप तक शेयर कार में आया। Then ए बगलामुखी एंड भुवनेश्वरी टेम्पल पैदल घूमने के बाद kamakhya temple पहुंचा। बगलामुखी टेम्पल के बाद रोड से काफ़ी शानदार सिटी व्यू भी देखा। इस हिल पर बहुत सारे वुडन ट्री सेगुन मिलता है। एक टर्न के बाद कुछ दूर पैदल चलने के बाद ब्रह्मपुत्र व्यू भी आता है। रोड के पास ही ये निर्विकल्प सिद्धि स्थल में श्रीमंत स्वामी निगमानंद परमहंस देव सिद्धि लाभ किया। सिद्धि स्थल चलने के लिए सीढ़िया से ऊपर चलना पड़ता है, इसलिए मैं ऊपर नहीं गया और थोड़ा आगे जाकर ये शानदार व्यू पॉइंट भी देखा।
यहाँ से एक क्लीन सिटी व्यू देखने के बाद मैं पहुँचा Bhuvaneshwari temple. Bhuvaneshwari temple hill top पर स्थित माता भुवनेश्वरी के एक पुराना टेम्पल है। मैं पहले बाहर जूता रख के पूरा टेम्पल प्रेमिसेस घुमा, बाद में अंदर गया। अंदर फोटोग्राफी बिल्कुल अलाउड नहीं है, इसलिए मैं आपको कुछ नहीं दिखा पाऊंगा। अंदर गॉडेस भी हिल पर खोदित है। टेम्पल के साइड में कुछ हिस्से के कंस्ट्रक्शन का काम अभी भी चालू है और मैं यहाँ से एक शानदार ब्रह्मपुत्र व्यू भी देखा। बाद में एक शॉर्टकट रोड से पहुँचा kamakhya temple. kamakhya temple के मेन सीढ़िया के पास दो छोटा पुराना टेम्पल भी है, जिसका आर्किटेक्चर भी काफ़ी शानदार है। टेम्पल तक जाने के लिए आपको एक शानदार सीढ़िया से चलना पड़ेगा। सीढ़िया के दोनों साइड में आप ज़्यादातर पूजा के सामान, खाना पीना के दुकान देख पाओगे। ये टेम्पल भी काफ़ी पुराना और kamakhya temple एंट्री गेट के पास में ही स्थित है। सीधा गेट से आप एंट्री नहीं ले सकते हैं क्योंकि ये एग्जिट पॉइंट है। टेम्पल कॉम्प्लेक्स के अंदर जाने के लिए मल्टीपल गेट्स है। आप बाहर जहां से प्रसाद खरीदा है वहां पर जूता रखिए, वो बिल्कुल फ्री है। टेम्पल प्रीमिसेस के अंदर जूता बिल्कुल अलाउड नहीं है। अंदर पहुंचने के बाद मैं पवित्र जलकुंड से हाथ और पैर धोने के बाद पूरा कॉम्प्लेक्स घूमा। टेम्पल के चारों ओर से आप घूम सकते हैं और अंदर आदि गुरु शंकराचार्य मंडप, गणेश टेम्पल आप देख पाओगे। kamakhya temple इक्यानवे शक्तिपीठ के अंदर एक इम्पोर्टेंट शक्तिपीठ है और ये पुराना स्ट्रक्चर सेवन सेंचुरी का है। पुराना स्ट्रक्चर पत्थरों का है। स्ट्रक्चर के बाहर आप कुछ खोदित गॉड देख पाओगे। ये टेम्पल सुबह सात बजे से शाम आठ बजे तक खुला रहता है और कोविड सेकेंड वेव के बाद गर्भगृह के अंदर जाना काफ़ी रेस्ट्रिक्टेड हो गया। गर्भगृह के अंदर जाने के लिए आपको पास दो वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट होना ही पड़ेगा, अदरवाइज एक वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट के साथ नेगेटिव आरटीपीसीआर टेस्ट रिजल्ट भी होना पड़ेगा। आरटीपीसीआर टेस्ट आप 72 आवर्स के अंदर बाहर किसी से भी कर सकते हैं।
गर्भगृह के अंदर जाने के लिए आपको दो वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट और एक वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट और नेगेटिव आरटीपीसीआर टेस्ट रिजल्ट दिखा के एक कूपन लेना पड़ेगा। बाद में लाइन में खड़ा होना पड़ेगा। मैं अंदर गर्भगृह में नहीं गया, सिर्फ बाहर से दर्शन और पूजा देने के बाद निकल गया। गर्भगृह के अंदर जाने का लाइन भी हर साल काफ़ी लंबा रहता है, इसलिए थ्री टू फोर आवर्स लगता ही लगता है। बाद में मैं आया छिन्नमस्ता टेम्पल, एक kamakhya temple के पास में ही है और यहाँ से ही kamakhya temple तक जाने के लिए सीढ़ियाँ स्टार्ट होता है। इस टेम्पल के कुछ हिस्सा कामाख्या के साथ सिमिलर है। मैं अंदर नहीं जा पाया क्योंकि वो बंद था, सिर्फ बाहर से घूम के ही चला आया कोटिलिंग शिव टेम्पल। कोटलिंग से भी शानदार ब्रह्मपुत्र व्यू दिखाई देता है। मैं शाम होने के कुछ पहले आया, इसलिए इतना अच्छा व्यू नहीं देख पाया। यहाँ पर आने का सीढ़िया का स्टेप भी काफ़ी ऊंचा है, इसलिए बहुत ध्यान से आइए। इस टेम्पल में कुछ खास स्ट्रक्चर नहीं है, सिर्फ एक गुफा है और बाहर एक छोटा पॉन्ड है। और ये देख के ही मैं आज का जर्नी समाप्त किया। डे टू में मैं पहले चला आया ब्रह्मपुत्र रिवर हेरिटेज सेंटर। ये सिर्फ मंडे छोड़ के पूरा वीक ओपन रहता है, सुबह दस बजे से शाम आठ बजे तक। इस हेरिटेज सेंटर के अंदर आप एक छोटा पार्क और एक म्यूजियम देख पाओगे। एंट्री हंड्रेड रुपीज़ है। मैं अंदर एंट्री नहीं लिया और चला आया पास में स्थित sukreshar temple. इस कॉम्प्लेक्स के अंदर कुछ अलग-अलग टेम्पल है, जैसा कि शिव जी का टेम्पल, गणेश जी का टेम्पल और श्री शुक्रेश्वर देवालय के अंदर एक जायंट शिवलिंग भी है। टेम्पल के पीछे से आप एक शानदार ब्रह्मपुत्र व्यू देख पाओगे और पीछे से एक सीढ़िया स्ट्रेट ब्रह्मपुत्र रिवर तक जाता है। ऊपर एक शानदार व्यू पॉइंट भी है और व्यू पॉइंट के नीचे मोनोलिथ विष्णु टेम्पल भी है। इस टेम्पल के अंदर फ्यूनरल के लिए एक अलग स्पेस है। बहुत सारे श्रद्धालु फ्यूनरल के लिए यहाँ आता है। अंदर फोटोग्राफी बिल्कुल अलाउड है, इसलिए मैं ये जायंट शिवलिंग कैप्चर कर पाया। टेम्पल घूम के मैं पास में ही स्थित north brook gate चला आया। ये ब्रिक स्ट्रक्चर 1874 में तैयार हुआ था governor general of India Lord Northbrook के welcome के लिए। उन्होंने वाटरवे से आसाम विजिट करने के लिए आए थे। ये गेटवे एक छोटा पार्क के अंदर स्थित है और अंदर आने के लिए फाइव रुपीज़ चार्ज लगता है। अंदर एक छोटा रेस्टोरेंट भी है। मैं कुछ टाइम घूम के चला आया काछारी घाट। अभी रिवर फ्रंट काफ़ी वाइड है क्योंकि ब्रह्मपुत्र में पानी थोड़ा कम है। बारिश का टाइम में ये रिवर के अंदर चला जाता है। यहाँ से पब्लिक फेरी सर्विस राजाद्वार घाट तक और टूरिस्ट के लिए उमानंद टेम्पल तक फेरी मिलता है। मैं थ्री रुपीज़ टिकट खरीदने के बाद चढ़ गया फेरी पे राजाद्वार घाट जाने के लिए। रिवर से पूरा सिटी का एक शानदार व्यू मिलता है। यहाँ पे पब्लिक फेरी सर्विस काफ़ी सस्ता है। मैं राजद्वार नॉर्थ गुवाहाटी जाने के बाद पहले चला आया मोनिकर्णेश्वर देवालय। ये शिव जी का टेम्पल ब्रह्मपुत्र के किनारे ही थोड़ा चढ़ाई पर स्थित है। ये टेम्पल 1751 से 1769 के अंदर तैयार हुआ था। टेम्पल फेरी घाट के बिल्कुल पास में ही है, इसलिए मैं पैदल चला आया। भीड़ भी यहाँ काफ़ी कम रहता है, आप चाहें तो पूजा भी दे सकते हैं। टेम्पल घूमने के बाद मैं नॉर्थ गुवाहाटी से साउथ गुवाहाटी का एक शानदार व्यू देखा। बाद में चला आया फिर से फेरी घाट। नॉर्थ गुवाहाटी में देखने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ तीनों टेम्पल है और मैं वो तीनों ही कवर किया। फेरी घाट से ही फिर से पैदल चला आया second visiting destination Dol Gobinda temple. ये टेम्पल काफ़ी नया है, टेम्पल स्ट्रक्चर थोड़ा अलग भी है। अंदर राधा कृष्ण जी का शानदार टेम्पल है। मैं बाहर से घूम के ही टेम्पल के बिल्कुल सामने से ही ऑटो से रवाना हुआ थर्ड टेम्पल रुद्रेश्वर देवालय देखने के लिए। rudreshar temple थोड़ा दूरी पर है। नॉर्थ गुवाहाटी में मैं ट्रेडिशनल आसामीज हाउस भी देखा। ये एंशिएंट अहोमीज टेम्पल सन 1749 में किंग परमहत्ता सिन्हा तैयार किया था। टेम्पल ईंटों से निर्मित है और ज़्यादातर हिस्सा नष्ट हो गया। अभी काठों से निर्मित टेम्पल के टॉप आप देख पाओगे। टेम्पल घूम के मैं फिर से चला आया राजाद्वार घाट तक और साउथ गुवाहाटी में मैं रोपवे से बैक किया। राजाद्वार घाट के पास में ही रोपवे टर्मिनल है, आप इजीली पैदल से ही आ सकते हैं। रोपवे के सिंगल राइड 100 रुपीज़ और दोनों राइड 150 रुपीज़ है। मैं आने का टाइम फेरी से आया, इसलिए एक राइड से ही हो गया। और अभी सनसेट का टाइम भी हो गया, इसलिए रोपवे से एक शानदार सनसेट का व्यू भी देखा। ये रोपवे अगस्त 2020 कोविड पीरियड में ही इनॉग्रेट हुआ और गुवाहाटी के एक इम्पोर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी बन गया।
ये इंडिया के लॉन्गेस्ट river ropeway है और ये उमानंद आइलैंड के ऊपर से ही जाता है, इसलिए रोपवे से आप एक शानदार आइलैंड व्यू भी देख पाओगे। उमानंद टेम्पल का व्यू भी रोपवे से मिलता है। मैं टेम्पल नहीं देख पाया क्योंकि रोपवे के अंदर पैसेंजर फुल थे और ये रोपवे सर्विस हर रोज़ सुबह साढ़े आठ से शाम साढ़े चार तक मिलता है। मैं एक फेरी राइड और एक रोपवे राइड किया, इसलिए काफ़ी सस्ता पड़ा। आप मेरी तरफ करोगे तो एंजॉय काफ़ी ही होगा क्योंकि दोनों राइड का अलग एंजॉयमेंट था। मैं थोड़ा टर्मिनल पे रुका और फिर से थोड़ा पब्लिक बस से और थोड़ा पैदल चलने के बाद पहुंचा उजान बाजार फेरी घाट। उजान बाजार फेरी घाट से उमानंद टेम्पल तक साढ़े चार बजे के अंदर पब्लिक फेरी भी मिलता है। Charges twenty rupee each ride. मैं साढ़े चार बजे के बाद उजान बाजार फेरी घाट में आया, इसलिए सौ रुपया दे के एक प्राइवेट फेरी सर्विस लेके पहुंचा उमानंद टेम्पल। टेम्पल पहुंचने का टाइम फेरी से एक शानदार व्यू भी मिला। आप पहले आओगे तो ये व्यू नहीं देख पाओगे। टेम्पल के कुछ फोटो नहीं ले पाया क्योंकि शाम हो गया। नेक्स्ट डे डे थ्री में मैं शुरू किया मेरा अंतिम डे विजिट और पहले आया नेपाली टेम्पल। ये पलटन बाजार में स्थित एक राधा कृष्ण जी का मंदिर है और ये देख के ही मैं पलटन बाजार से बस से निकल पड़ा वशिष्ठ आश्रम के लिए। वशिष्ठ आश्रम पलटन बाजार से ट्वेल्व किमी दूरी पर है और बस से लगभग एक घंटा लगता है। ये एक वैदिक पीरियड का टेम्पल है और यहाँ पे स्टोन गॉडेस है। बाद में Ahom king mid eighteenth century में यहाँ पे ईंटों से एक टेम्पल निर्मित किए थे। टेम्पल के पास में ही एक गणेश टेम्पल है। बाहर ऋषि वशिष्ठ जी का एक स्टैचू भी है और गणेश टेम्पल के गर्भगृह में भी हिल पर खोदित गणेश जी का मूर्तियाँ है। एक्चुअल टेम्पल में शिव जी है और ऋषि वशिष्ठ जी का एक फुटप्रिंट भी है। एक्चुअल टेम्पल के बाहर कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चालू है, फिर से ही मैं अंदर लाइन लगा के दर्शन किया। पूरा टेम्पल काफ़ी नेचुरल प्लेस में स्थित है और पास से एक छोटा पहाड़ी नदिया भी निकलता है। मैं वशिष्ठ घूम के वहाँ से मैजिक से गौरचौक आया, देन गौरचौक से ऑटो से पामोही आया। पामोही से हिली एरिया पर स्थित bhimeswar jatirling दर्शन किया। आप अगर कार और ऑटो बुक करोगे तो ज्योतिर्लिंग के पास तक आसानी से आ सकते हैं। मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट से थोड़ा ब्रेक जर्नी करके आया, कोई मुसीबत नहीं हुआ।
bhimeswar jatirling द्वादश ज्योतिर्लिंग के अंदर एक इम्पोर्टेंट ज्योतिर्लिंग भी है और यहाँ पे टेम्पल का कोई स्ट्रक्चर नहीं है। सिर्फ पहाड़ी झरने के पास पत्थरों को निर्मित एक शिवलिंग है, वही पूजित होता है। ज्योतिर्लिंग तक जाने के लिए आपको कुछ रास्ता पैदल ही चलना पड़ेगा। ज्योतिर्लिंग दर्शन करने के बाद मैं फिर से आया गढ़चक और गढ़चक से कुछ किलोमीटर दूरी पर स्थित पूर्वा श्री तिरुपति balaji temple आया। ये साउथ इंडियन शैली में निर्मित एक शानदार बहुत बड़ा टेम्पल है। यहाँ पे सेंटर में स्थित एक बड़ा और दोनों साइड में दो छोटा टेम्पल है। तीनों टेम्पल के ही अलग-अलग गेट और गोपुरम है। ये सारा पिक्चर मैं बाहर से लिया क्योंकि गोपुरम के अंदर से कोई फोटोग्राफी अलाउड नहीं है। ये शायद नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा साउथ इंडियन टेम्पल है। मैं थ्री डेज स्टे किया और थ्री डेज का अलग-अलग आइटिनरी भी आपको दिखाया। और इस फोर्थ डे में मेरा ट्वेल्व ट्वेंटी में ट्रेन है, इसलिए मैं थोड़ा टाइम के लिए सुबह पैदल सिटी विजिट किया और देखा वार मेमोरियल क्राइस्ट चर्च। ये चर्च 1844 का एक हाफ टिम्बर चर्च है जो नेहरू पार्क के सेंटर में स्थित है। चर्च में आने के लिए एक अलग रास्ता भी है, इसलिए पार्क के अंदर आपको नहीं जाना पड़ेगा। और इस चर्च के ज़्यादातर स्ट्रक्चर अभी ईंटों से निर्मित है, लेकिन पुराना हाफ टिम्बर डिज़ाइन बिल्कुल मेंटेन है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा बिल्कुल कमेंट में बताइए और लाइक शेयर करना मत भूलिए। Thank you.